हेलो स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? ठीक है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हम class:10 का यूनिट 16 का लास्ट टॉपिक कवर करेंगे, यानी कि हाउस सेफ्टी alarm। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अहम है। पेज नंबर 150 और 151 पे दिया हुआ है। इसके अलावा एक्सरसाइज के शॉर्ट आंसर क्वेश्चन, एमसीक्यूज़ और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी मैं आपको मार्क करवा दूंगा, जो कि आपके स्मार्ट सिलेबस में शामिल है। तो let's start the lecture. Okay, तो सबसे पहले तो हाउस सेफ्टी alarm सिस्टम में जाने से पहले मैं आपको लॉजिक गेट्स के जो इस्तेमाल हैं वो बता दूँ थोड़ा सा। लॉजिक गेट्स का इस्तेमाल आजकल बहुत ज़्यादा किया जाता है। जितने भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स हैं वहाँ पे लॉजिक गेट का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके अलावा ये सर्किट जो हैं एल डी आर का, एल डी आर के ऊपर ऑपरेट होते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है, these circuit usually use light depending resistor L D Rs. L से मिला लाइट है, डी से मिला डिपेंडिंग, आर से मिला रजिस्टर। तो जितने भी लॉजिक गेट्स होते हैं या इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स हैं उनमें ज़्यादातर एल डी आर का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इन, ये क्या एल डी आर जो है ये इनपुट वैल्यूज़ को लो रखती है। ठीक है, अब ये बेसिकली क्या कंसेप्ट है अभी मैं आपको हाउस सेफ्टी alarm वाला जो टॉपिक है उसमें आपको डिटेल में समझाता हूँ। इसके अलावा एल डी आर जो है एक स्विच के तौर पर काम करता है किसी भी सर्किट में, यानी कि सर्किट को ऑन या ऑफ करने के लिए काम इसका किया जाता है एल डी आर का। ये क्लोज्ड होता है एल डी आर जब लाइट सर्किट के ऊपर फॉल हो रही होती है, और ये ओपन हो जाता है जब लाइट फॉल नहीं होती, यानी कि जब डार्क डार्कनेस होती है, जब अंधेरा होता है तो ये सर्किट ओपन होता है, और जब लाइट इस सर्किट के ऊपर फॉल करती है तो ये सर्किट क्लोज होता है। तो ये हमारे पास एल डी आर जो है बेसिकली एक स्विचिंग सर्किट के तौर पर भी इस्तेमाल होता है। लाइट डिपेंडिंग रेजिस्टेंस है, यानी कि जब इसके ऊपर लाइट पड़ती है तो इसकी रेजिस्टेंस बड़ी कम होती है, और जब इसके ऊपर लाइट नहीं पड़ती, ठीक है, तो इसकी रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाती है। बाय द वे हम इसको हाउस सेफ्टी alarm सिस्टम में डिटेल में देखते हैं। अच्छा, हाउस सेफ्टी alarm सिस्टम दरअसल आजकल प्रोटेक्शन के लिए, घरों की हिफाजत के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, सेफ्टी पर्पज़ के लिए इनका इस्तेमाल होता है। ठीक है, होता यह है कि ये सिस्टम आमतौर पर दरवाज़ों पे नस्ब किए जाते हैं या एंड मेन एंट्रेंस पे ये लगाए जाते हैं कि कोई भी अगर बर्गलर या कोई चोर, कोई डाकू घर में दाखिल होने की कोशिश करता है तो ये सिस्टम जो है रिंग होना शुरू हो जाते हैं, जिससे क्या होता है कि एक वार्निंग मिल जाती है, ठीक है, और सब अलर्ट हो जाते हैं। तो ये सिस्टम बहुत ही ज़्यादा कारआमद है घरों की प्रोटेक्शंस के हवाले से। अब इसमें इसकी वर्किंग किस तरह से होती है उसके लिए सर्किट डायग्राम मैंने यहाँ पे बनाई है और इसमें आपको डिटेल में समझाता हूँ। पहली बात तो ये याद रखें, हाउस सेफ्टी alarm के यहाँ पे जो मेन कंपोनेंट्स हैं, यानी कि ये सर्किट जो है जिन कंपोनेंट्स पे मुश्तमिल होता है, एक इसमें नैंड गेट होता है, एक एल डी आर मतलब कि लाइट डिपेंडिंग रेजिस्टेंस कनेक्ट होती है, पुश बटन का यहाँ पे एक होता है जो मेन एंट्रेंस पे या दरवाज़े पे लगाया जाता है ताकि इसके ऊपर कोई पाँव रखेगा तो ये अलार्म चलना शुरू हो जाए। उसके बाद अलार्म मतलब कि ये जो नैंड गेट के साथ कनेक्ट है, और रेजिस्टेंस मतलब कि रेजिस्टेंस यहाँ पे कनेक्ट होती हैं हमारे पास सर्किट के अंदर।
ओके, ये तो हो गए कंपोनेंट जो कि burglar alarm system में या हाउस सेफ्टी अलार्म सिस्टम में लगाए जाते हैं। अब सर्किट डायग्राम पे आ जाएँ। सर्किट डायग्राम में हमारे पास यहाँ पे एक एलडीआर जो है, लाइट डिपेंडेंट रेजिस्टेंस जो है, इसका एक जो एंड है बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट है, जबकि दूसरा एंड नैंड गेट के बी टर्मिनल से कनेक्ट है, ठीक है। यानी कि एलडीआर का एक एंड बी टर्मिनल से कनेक्ट है, बी इनपुट से कनेक्ट है, जबकि दूसरा एंड जो है बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट है। इसी तरह बैटरी का जो पॉजिटिव टर्मिनल है ये एक दूसरी रेजिस्टेंस से कनेक्ट है और वो रेजिस्टेंस जो है वो नैंड गेट के ए इनपुट से कनेक्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो एक और वायर जो है वो यहाँ से नीचे की तरफ पुश बटन की तरफ आ रही है। ये पुश बटन है, स्विच लगा होता है दरवाज़े के एंट्रेंस पे, तो एक वायर जो है वो हमारे पास यहाँ पे कनेक्टेड है जो कि बैटरी से नेगेटिव टर्मिनल से जो है हमारे पास यहाँ पे अटैच है। ओके, अब इसमें एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। अगर आप देखें तो हमारे पास यहाँ पे बी, जो बी टर्मिनल पॉइंट है उसके साथ एक रेजिस्टेंस भी अटैच है और इसका कनेक्शन भी यहाँ पे बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से है। ओके, अब ये नैंड गेट है और नैंड गेट के साथ अलार्म जो है वो लगा हुआ है। अब किस तरीके से ये काम करता है? होता यह है कि जैसे ही कोई बर्गलर, कोई चोर जो है वो दरवाज़े के सामने आके खड़ा होता है तो ये जो एलडीआर है इसके ऊपर लाइट जो है वो फॉल करना बंद हो जाती है। मतलब कि क्योंकि जब कोई सामने आके खड़ा होता है एलडीआर के, तो एलडीआर के ऊपर शेडो आता है उसका, जिसकी वजह से लाइट जो है वो डिम हो जाती है, लाइट कम हो जाती है। और जब लाइट कम होती है तो ये एलडीआर की रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाती है, और जब एलडीआर की रेजिस्टेंस ज़्यादा होती है तो फिर करंट जो है वो इसमें से फ़्लो नहीं करता और ये करंट जो है वो फिर ऊपर वाले पास से फ़्लो करता हुआ ए पॉइंट पे आता है। तो यहाँ पे ए पॉइंट के ऊपर जो है वैल्यू मैक्सिमम हो जाती है, जबकि बी के ऊपर मिनिमम हो जाती है, यानी कि यहाँ पे वन, यहाँ पे ज़ीरो। अब अगर नैंड गेट में हमारे पास एक इनपुट वन हो, दूसरी ज़ीरो हो, तो आउटपुट क्या आती है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं नैंड गेट के ऑपरेशन के ट्रुथ टेबल में कि अगर एक वन है दूसरी ज़ीरो है तो आउटपुट वन आ रही है। तो अगर आउटपुट वन आ जाए तो अलार्म जो है वो चलना शुरू हो जाएगा। मतलब कि एक कंडीशन अलार्म के चलने की ये है कि अगर एलडीआर के सामने कोई आके खड़ा हो जाएगा तो ठीक है, लाइट इंटरप्ट होगी, रेजिस्टेंस जो है चेंज होगी, ठीक है, रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाएगी, जिससे क्या होगा वैल्यू इनपुट की चेंज हो जाएंगी वन एंड ज़ीरो। दूसरी कंडीशन क्या है अलार्म के चलने की कि अगर ये पुश बटन जो है इसके ऊपर कोई पाँव रख दे, ठीक है, और ये ओबियसली क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कोई बर्गलर सुपरमैन तो है नहीं है कि वो उड़ के आएगा मेन एंट्रेंस से, तो इसी वजह से जब इसके ऊपर पाँव रखा जाएगा तो क्या होगा, कि ये सर, ये जो हमारे पास एक वायर है, ठीक है, ये कनेक्ट हो जाएगी, यानी कि इसका पाथ एक कंप्लीट हो जाएगा। अब करंट जो पहले यहाँ से होता हुआ ए टर्मिनल की तरफ जा रहा था, ठीक है, और यहाँ से वापस वो इस पाथ में आता था, तो अब वो जो है इस पाथ को चूज़ करेगा, क्योंकि कि उसे शॉर्ट शॉर्टकट मिल जाएगा सर्कल कंप्लीट करने के लिए। तो फिर करंट यहाँ से फ़्लो करना शुरू करेगा, उसे जब पता लगेगा जी हमारे पास यहाँ पे ये पाथ भी क्लोज्ड है, यहाँ से भी फ़्लो हम कर सकते हैं, तो फिर वो इस पाथ से होता हुआ यहाँ से वापस बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के पास आएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है फिर ए के पास तो कोई करंट जाएगा नहीं, तो ए की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, और बी की वैल्यू अगर मिसाल के तौर पर वन है तो हमारे पास इनपुट ज़ीरो, बी जो है वो वन, यानी कि ए जो है वो हमारे पास ज़ीरो, बी जो है हमारे पास आ जाएगी वन, तो ज़ीरो और वन के केस में भी आउटपुट वन ही है, तो फिर भी अलार्म ऑन होगा। और तीसरी कंडीशन है कि अगर हमारे पास ए और बी दोनों ज़ीरो ज़ीरो हो जाएँ तो फिर भी आउटपुट वन आएगी। कैसे? और ये तब हो सकता है अगर हमारे पास जो burglar था वो मेन एंट्रेंस पे पुश बटन पे पाँव भी रख दे, ठीक है, और इस एलडीआर के सामने आके खड़ा भी हो जाए, यानी कि दरवाज़े के जो साथ एलडीआर लगा था, ठीक है, उसके सामने आके खड़ा होगा तो लाइट को भी इंटरप्ट करेगा, बटन को भी इंटरप्ट करेगा, ठीक है, बटन को भी पुश करेगा। तो दोनों केसेस में जो हमारे पास ए और बी की वैल्यू है वो ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि करंट जो है वो फ़्लो करेगा इस तरीके से इस सर्किट में, ठीक है, और दूसरा जो करंट जो है वो इसमें से भी फ़्लो नहीं कर पाएगा, क्योंकि जब ये इंटरप्ट होगा, लाइट इंटरप्ट होगी तो इसकी रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाएगी, और रेजिस्टेंस ज़्यादा होने से करंट इसमें से भी फ़्लो नहीं कर पाएगा। तो इसी वजह से दोनों ए और बी की वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएंगी, जिसकी वजह से आउटपुट हमारे पास वन आ जाएगी और फिर भी अलार्म जो है वो ऑन हो जाएगा। ठीक हो गया। तो ये नैंड गेट का ट्रूथ टेबल जो है ये आपने याद रखना है कि कब हमारे पास आउटपुट वन हो सकती है, और आउटपुट वन होगी तो ही अलार्म ऑन होगा, और अगर आउटपुट ज़ीरो आ गई तो फिर अलार्म ऑन नहीं होगा। तो ये तो तभी पॉसिबल हो सकता है आउटपुट आनी किस तरह ज़ीरो आएगी अगर दोनों ए और बी वन वन हो, ठीक है, और दोनों ए और बी वन वन कब हो सकती हैं कि अगर जो पर्सन एंटर घर में एंटर हो रहा है, या तो वो सुपरमैन है, ठीक है, या फिर जो है वो ट्रांसपेरेंट है, मतलब कि उसका शेडो जो है वो एलडीआर पे भी नहीं पड़ता और वो पुश बटन के ऊपर पाँव भी नहीं रखता, तो फिर ऐसा पॉसिबल है कि ए और बी जो है हमारे पास मैक्सिमम रहे, यहाँ पे भी वन वैल्यू यहाँ पे भी वन, तो फिर अलार्म ऑन नहीं होगा। लेकिन ऐसा तो पॉसिबल नहीं, तो इसी वजह से ये हाउस सेफ्टी अलार्म सिस्टम बहुत ज़्यादा कारआमद है घरों की प्रोटेक्शन के हवाले से। तो उम्मीद करता हूँ आपको इसका कंसेप्ट अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा। डिजिटाइजेशन जो है ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आप इंफॉर्मेशन को वन और ज़ीरो की फॉर्म में ट्रांस ट्रांसफ़र करते हो, ठीक है, कन्वर्ट करते हो। तो आजकल जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं उसमें कोशिश यही की जाती है कि उसको डिजिटल किया जाए, उसको डिजिटाइज़ किया जाए ताकि कंप्यूटर के ऊपर उसको इस तरीके से ऑपरेट किया जा सके। तो digitization is the process of transforming information into one and zeros और ये one and zero basically logic variables हैं, ठीक है ना, जो कि इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में इनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, जैसे कि आप यहाँ पे ये ट्रुथ टेबल में देख भी सकते हैं। अब आपको मैं सर एक्सरसाइज के M C Q short answer question mark करवा देता हूँ। जी, एक्सरसाइज में हमारे पास एम सी क्यूज़ जो हैं ये आपके स्टार्ट होने हैं स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक three four five six seven. Three वाले का जो ऑप्शन है वो सी है, मतलब कि यही पूछ रहे हैं the logic operation perform by this gate is NAND, ठीक है, ये नैंड गेट का सिंबल है। NAND gate can be formed by using two NAND gates, ठीक है, AND gate can be formed by using two NAND gates, ठीक है। ये आप देख सकते हैं जैसे कि साइड इंफॉर्मेशन में भी कि X is equal to A dot B, ठीक है, दो दफ़ा बार का साइन है तो हमारे पास आंसर जो है वो ए डॉट बी ही आ जाएगा, ठीक है। अगर आप दो दफ़ा नॉट ऑपरेशन परफॉर्म कर दें, ठीक है, एक से ऑपरेशन के ऊपर, तो आंसर हमारे पास वही आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद पाँचवें वाले का ऑप्शन सी है, सिक्स वाले का ऑप्शन ए है और सेवन्थ वाले का ऑप्शन बी है। रिव्यू क्वेश्चन की अगर आप बात करें तो इस दफ़ा स्मार्ट सिलेबस में जो आपके क्वेश्चन शामिल हैं उसमें सिक्सटीन पॉइंट सेवन शामिल हैं। पेज नंबर वन फिफ्टी फोर पे आ जाएँ तो इसमें हमारे पास सिक्सटीन पॉइंट एट शामिल है, sixteen point nine and sixteen point ten, ये आपके स्मार्ट सिलेबस में शामिल है। बाकी कंसेप्चुअल क्योंकि इस दफ़ा शामिल नहीं है और वैसे भी इस चैप्टर के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम तो है ही नहीं, तो नेक्स्ट टाइम आपको इंशाल्लाह मैं आपको इसके जो शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है इनके आंसर भी बता दूंगा और फिर हम अगला चैप्टर स्टार्ट कर देंगे। Till then thank you, have a nice day.